Hey guys, welcome to Resource Point. आज हम लोग डिस्कस करेंगे PT 365 जो कि हमारे इन्वायरमेंट की है। तो चलिए इस टॉपिक से स्टार्ट करते हैं ग्लोबल ई वेस्ट मॉनिटर 2020। तो सबसे पहले हम लोग देखें कि न्यूज़ में क्यों है और इस रिपोर्ट को यहाँ पे पब्लिश किसके द्वारा किया गया है। तो ये यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम के साथ कोलैब करके यहाँ पे ये रिपोर्ट को लाया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे आपका global e waste statistic partnership है, इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन है and international solid waste association है। तो ये सब मिलकर इस रिपोर्ट को यहाँ पे पब्लिश किए हैं। तो डिटेल में देखने वाले कि ई वेस्ट क्या होता है, इसकी जनरेशन कितनी हो रही है ग्लोबल लेवल पर और ये क्यों कॉज ऑफ कंसर्न है। तो आगे बढ़ते हुए देखते हैं कि ई वेस्ट कहने का क्या मतलब है। ई वेस्ट कहने का मतलब है इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, यानी कि इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट से रिलेटेड सारे वेस्ट और या फिर इसके पार्ट जो कि फेंक दिए जाते हैं बिना किसी रीयूज़ के, मीन्स उसका कोई स्कोप नहीं है कि अब फिर से इसको रीयूज़ किया जाएगा और उसको जो है ऐसे ही डिस्कार्ड कर दिया जाता है। कॉमन हैजार्डियस मटेरियल देखें जो कि ई वेस्ट में पाए जाते हैं और ई वेस्ट में वो सब हो गया, जैसे आप मोबाइल यूज़ करते हो, लैप यूज़ करते हो, आप जो भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट यूज़ करते हो अपने घर में, जैसे आप लोग एसी यूज़ करते हो, टेलीविज़न यूज़ करते हो, ये सारी चीज़ों को ऐसे ही फेंक देना। तो इसमें काफ़ी तरीके के हैजार्डियस मटेरियल्स पाए जाते हैं, जैसे आप देखो मरकरी, लीड, कैडमियम, ये सारी चीज़ें होती हैं। कुछ केमिकल्स होते हैं जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन होते हैं और बहुत सारे फ्लेम रिटार्डेड यहाँ पे आपके केमिकल्स होते हैं, ठीक है, जिससे कि आग लगने की भी यहाँ पे चांसेस हो। तो ये सारे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इस तरीके का ई वेस्ट होता है। रीज़न क्या है और स्टेटस क्या है ई वेस्ट का अगर हम लोग देखें तो high level of disposable income है इसका। इंडस्ट्रियलाइजेशन में आप देखो तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि हाई कंजप्शन हो रहा है। आज के डेट में आप देखो कि मोबाइल की पेनिट्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल गैजेट्स जो है बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं, तो इसकी जो कंजप्शन है वो बढ़ती गई है। शॉर्ट लाइफ साइकिल है, मोबाइल आप कितने दिन इस्तेमाल कर पाते हो, मैक्सिमम 2 इयर्स 3 इयर्स, उससे ज़्यादा वही लोग इस्तेमाल कर पाते हैं जो कि कायदे से इस्तेमाल करते हैं, अदरवाइज़ उसमें कुछ ना कुछ आपको अप्स एंड डाउन्स देखने को मिलेगा, या तो हैंग होने लगेंगे, या तो बैटरी बैकअप ख़राब हो जाएगा, या तो स्टोरेज इशू आ, आ जाएगी। तो बहुत तरीके की प्रॉब्लम देखने को मिलता है, तो हम लोग रिप्लेस कर देते हैं, इसको फेंक देते हैं, नया ले लेते हैं। तो इसलिए शॉर्ट लाइफ साइकिल ही होता है। फ्यू रिपेयर इसकी ऑप्शन होती है, जितना में आप रिपेयर कराने जाओगे उतने में आप कुछ और कॉस्ट लगाकर आप सोचोगे कि कुछ नया ही ले लेते हैं, तो इस तरीके की चीज़ें की जाती है। साथ ही साथ अर्बनाइजेशन में अगर हम लोग देखें तो जिस तरीके से ग्रोथ हो रहा है हमारा, अर्बन एरिया में लोग आ रहे हैं तो देख रहे हैं कि दूसरे लोग को भी देखकर इंस्पायर हो रहे हैं कि उनके पास इस तरीके के फ़ोन है, इस तरीके के गैजेट है, तो लोग भी जो है इंस्पायर हो रहे हैं और इस तरीके से वो भी उसकी भी कंजप्शन बढ़ती जा रही है। ग्रोथ अगर हम लोग देखें यहाँ पे शॉर्ट ई वेस्ट का, तो ई वेस्ट का ग्रोथ भी जो है इस तरीके से बढ़ते जा रहा है जितना यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर बढ़ते जा रहा है। It means कि दुकानें आप देखोगे या फिर ब्रांड आप देख सकते हो जो कि बहुत सारे ब्रांड हैं इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के। साथ ही साथ जिस तरीके का ये प्रोडक्ट बढ़ते जा रहा है उस तरीके से इसकी यूज़ भी बढ़ते जा रही है और हमारे यहाँ की पॉपुलेशन भी बढ़ती जा रही है और ओवरऑल आप देखो तो उस हिसाब से इसका जो है कंजप्शन बढ़ते जा रहा है। हायर लेवल है डिस्पोजेबल इनकम का। डिस्पोजेबल अगर हम लोग देखें इसको डिस्पोज भी किया जाए तो इसकी इनकम भी ज़्यादा है। साथ ही साथ आप देखो कि ग्लोबल ई वेस्ट जनरेटेड 2019 में कितना था, तो ये 53.6 मिलियन टन तक का था। चाइना में अकेले आप देखो तो यहाँ पे आपका 10,129 किलो टन था। उसके बाद यूएसए में 6,918 किलो टन है, इंडिया में 3,230 किलो टन है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि कितना जो है कचरा यहाँ पे टॉप थ्री कंट्रीज़ के द्वारा यहाँ पे लाया जा रहा है ई वेस्ट को लेकर जो कचरा जनरेट हो रहा है। तो हम लोग यहाँ पे थर्ड नंबर पे, इसलिए एक तरीके का कॉज ऑफ कंसर्न आप समझ सकते हो। लेकिन ऐसा नहीं है कि हम लोग कुछ नहीं कर रहे, हमारे यहाँ already e waste management rules 2016 की है जो कि सारे स्टेक होल्डर्स पे ये प्रोवाइड होता है, एप्लीकेबल होता है, जिसमें कि आपके प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन भी है, कंज्यूमर भी है, डिसमेंटलिस्ट डिसमेंटलर्स भी है, रिसाइकलर्स भी है, डीलर्स भी है, मैन्युफैक्चरर्स भी है। एक ऐसा कानून लाया गया है जिसके तहत सारे लोगों को इंक्लूड किया गया है, सबको इसमें भागीदारी है और साथ ही साथ एक यहाँ पे कलेक्शन मैकेनिज्म बेस्ट अप्रोच भी रखा गया है जिसमें कि कलेक्शन सेंटर भी है। इट मीन्स कि एक कलेक्शन पॉइंट भी होगा, कलेक्शन सेंटर भी होगा, जो कि जहाँ से आप कुछ कुछ भी खरीदे हो उसको एक कलेक्शन सेंटर है कि वहाँ पे जाकर आप उसको दे दो। जैसे मान लो एयर कंडीशन खरीदे हो या फिर टेलीविज़न है आपके यहाँ, आप वो सब काम नहीं कर रहे हैं, ख़राब हो चुके हैं, तो उसको आप रिप्लेस करना चाहते हो तो बेटर है कि एक कलेक्शन सेंटर होना चाहिए जहाँ पे आप उस सारी चीज़ों को जाकर दे सको। यानी कि कचरा को ऐसे ही खुले में फेंक देने से बेटर है या फिर ऐसे ही फेंक देने से बेटर है कि उसको एक जगह आप लोग जाकर जो है डिस्पोज कर दो। तो ये कलेक्शन जो है ये प्रोड्यूसर्स के द्वारा किया जाएगा, जो कि एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी कहने का मतलब है कि वैसी ब्रांड या फिर वैसी मैन्युफैक्चर इंडस्ट्री जो कि अपने प्रोडक्ट को अगर मैन्युफैक्चर कर रही है, मार्केट तक पहुंचा रही है और मार्केट तक पहुंचने के बाद वो लोगों तक पहुंच रहा है, तो लोग उसको इस्तेमाल करने के बाद जब उसको फेंक रहे हैं ना, तो इसी कंपनी के यहाँ पे अधिकार है कि वो वापस से अपने प्रोडक्ट को अपने पास ले लें। कितना अच्छा होगा, जैसे कि जो भी आप सेलफोन यूज़ करते हो तो मान लीजिए कि इसमें हैंग करने की प्रॉब्लम हो रही है तो आप उस फ़ोन को छोड़ देते हो, नया फ़ोन ले लेते हो, बहुत ईजी है आज की डेट में। तो इतना अच्छा होगा कि मान लीजिए ये सैमसंग का फ़ोन आपका हैंग हो रहा था तो इसको आप वापस जो है जो सैमसंग शॉप से ख़रीदे हो या फिर कहीं से भी आप कोई भी अगर कहीं से भी ख़रीदे हो तो वहाँ जाकर आप दे दो इसे, या एक कॉमन कलेक्शन सेंटर होना चाहिए, वहाँ आप ये सैमसंग की फ़ोन जाकर दे दो। यहाँ आपका इशू क्या था इस फ़ोन में कि आपका हैंग हो रहा था, क्या पता इसकी बैटरी बैकअप अच्छी हो या फिर इसका रोम रैम अच्छा हो या फिर इसकी और भी चीज़ें अच्छी हो, तो इस इसकी जो कुछ पार्ट्स है ना उसको न्यू जो मोबाइल बनाए जा रहे हैं उसके ऊपर जो है उन सारे पार्ट्स को फिक्स किया जा सकता है। तो इससे क्या होगा कि न्यू पार्ट्स बनाने की जो मैन्युफैक्चर करने की बर्डन है वो कम हो पाएगी। और हम लोग के यहाँ तो मैन्युफैक्चर छोड़िए, हम लोग सारी चीज़ें बाहर से मंगवा लेते हैं और मेनली हम लोग चाइना ताइवान के ऊपर डिपेंडेंट है। तो ये इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल मामले में वो दोनों कंट्री बहुत सुपर है, तो हम लोग वहीं से एक्सपोर्ट कर लेते हैं, अपने यहाँ इंपोर्ट कर लेते हैं, एक्सपोर्ट नहीं करते, अपने यहाँ इंपोर्ट कर लेते हैं। तो हमारे इम्पोर्ट डिपेंडेंसी भी कम होगी और हमारे यहाँ मैन्युफैक्चरिंग करने का जो बर्डन है वो भी कम हो पाएगा। अगर हम लोग इस तरीके से जो है ना कलेक्शन सेंटर बनाते हैं, यहाँ पे गैजेट को वापस ले लेते हैं और उसके जो पार्ट्स अच्छे हैं उसको हम लोग न्यू गैजेट में उसको फिर से रीयूज़ करने की टेंडेंसी रखे, तो इससे क्या होगा कि एक तो हमारा यहाँ पे वेस्ट भी कम जनरेट होगा, ई वेस्ट जनरेशन की, ई वेस्ट जो जनरेट हो रहा है इसकी जो प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है ये भी कहीं ना कहीं कम हो पाएगी। ओके, साथ ही साथ आप देखो कि इवन कंपोनेंट भी यहाँ पे कवर्ड किया जा रहा है, साथ ही स्पेयर पार्ट ऑफ इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट भी रखा जा रहा है। साथ ही इसमें मरकरी जिसमें कि आपका लैंप वगैरह भी होता है जैसे सी एफ एल वगैरह, तो इन सारी चीज़ों को भी इंक्लूड किया गया है। पहले तो सी एफ एल वगैरह जब आया था तो उसमें ये भी प्रोविज़न था कि आपके घर में जो फ्यूज़ हो जाते हैं बल्ब उसको आप वापस दे के नया ले सकते हो, तो ये सारे प्रोविज़न ये सी एफ एल वगैरह में भी था। एल ई डी लाइट जो भी आया था उसमें भी आपको देखने को मिलेगा, है कि नहीं। तो यही सारी चीज़ें हर एक इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रिकल गैजेट में, इक्विपमेंट में होनी चाहिए, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो चुका है। साथ ही यहाँ पे देखो कि interest bearing deposit refund scheme भी लाया गया है, जो कि प्रोड्यूसर के द्वारा चार्ज किया जाएगा कंज्यूमर को at the time of purchase, कि वो यहाँ पे वापस से अगर डिपॉजिट करेंगे ना तो उनको रिफंड भी मिलेगा और इंटरेस्ट के साथ रिफंड मिलेगा। तो इस चीज़ की अगर लोभ दोगे ना तो लोग इस तरीके का काम करेंगे, वो फेंकेंगे नहीं, सोचेंगे कि इसको वापस जाके दे देते हैं, इससे उन्हीं का भला होगा, एक तो उनको इधर उधर फेंकना नहीं पड़े पड़ेगा और साथ ही साथ उनका जो डिपॉजिट फंड है वो भी उनको मिलेगा। तो ये एक तरीके का स्कीम लाया गया था जिससे कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो है इसको वापस कर सकें। साथ ही आप देखो कि यहाँ पे लाया गया था नहीं, ये अभी भी चल रहा है। साथ ही साथ आप देखो कि यहाँ पे पैन इंडिया EPR authorisation भी यहाँ पे लाया गया था, एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो कि यहाँ पे सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड जो है इनके द्वारा इसको लाया गया था। लेकिन बाद में ये देखो कि रिप्लेस किया गया था, इससे पहले जो ऑथराइजेशन था वो स्टेट का ऑथराइजेशन था, लेकिन अब ये पैन इंडिया लाया गया है कि पूरे ऑल ओवर द इंडिया में ये एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो भी यहाँ पे अपने प्रोडक्ट को ला रहे हैं मार्केट में, कंज्यूमर को दे रहे हैं, तो उनसे वापस लेने का भी उनका अधिकार है। साथ ही ministry of environment forest and climate change के बारे में देखें तो इनके द्वारा फर्दर अमेंडमेंट भी किया गया था। 2018 में अगेन इस रूल्स को अमेंड करके लाया गया था और कुछ न्यू फेज़ भी यहाँ पे इंक्लूड किया गया था। इनका कह-, कहना था कि फेज़ वाइज कलेक्शन करना है, यानी कि जो कलेक्शन टारगेट है ई वेस्ट का उसको फेज़ वाइज करना है। जैसे कि आप देखो कि 2017-18 में 10% का क्वांटिटी जो यहाँ पे जनरेट हो रहा है उसके लिए रखा गया था, फिर आगे 2023 तक 10% इसको इंक्रीज़ किया गया। तो ये एक अच्छी बात आप कह सकते हो कि कोई भी चीज़ को इम्प्लीमेंट करने के लिए फेज़ वाइज करना चाहिए। एक अलग से ई वेस्ट कलेक्शन टारगेट रखना चाहिए जो कि न्यू प्रोड्यूसर के लिए है। साथ ही जो हैजार्डियस सबस्टांस है उसको रिड्यूस करना है। इट मीन्स कि यहाँ पे आप देखो इसके अंदर ये कहा गया है कि जो सैम्पलिंग और टेस्टिंग का कॉस्ट है ना, ये यहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा ही, अ, जन-, यहाँ पे एक्चुअली लगाया जाता है, जिसमें कि ये सारे टेस्ट वगैरह होते हैं।
तो जिसमें कि हैजार्डियस सबस्टांस का इस्तेमाल जो है कम से कम किया जाए। रजिस्ट्रेशन आप देखो कि करवाना है, जो प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन है तो उनको यहाँ पे रजिस्टर कराना होगा और कहाँ पे, तो सी पी सी बी के पास, ठीक है। तो ये कुछ न्यू यहाँ पे इंक्लूड किया गया था 2018 में, तो ये भी ध्यान रखिएगा। So this is all about this rules. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी समझना है और क्यों ई वेस्ट के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं और टॉप थ्री कंट्रीज़ में हमारा नाम है, तो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि अब हम लोग इस टॉपिक के बारे में सोचें। नेक्स्ट आते हैं sustainable processing of municipal solid waste. जो कचरे निकल रहे हैं तो उसके लिए कैसे सस्टेनेबल तरीके से हम लोग यहाँ पे प्रोसेस कर सकते हैं। सी एस आई आर के द्वारा एक फैसिलिटी डेवलप किया गया है जिसमें कि जो भी डिसेंट्रलाइज्ड डेसिमिनेशन है, डेसिमेशन है जो सॉलिड वेस्टेज का, उसको अचीव करना है और एक वैल्यू एडेड एंड प्रोडक्ट यहाँ पे क्रिएट करना है। और जैसे ड्राई लीव्स हो गया, ड्राई गैसेस हो गया, ग्रासेस हो गया, ये सारे ऐसे ही कचड़े पड़े रहते हैं, तो इन सबको जो है यहाँ पे कलेक्ट करने की बात की जा रही है। तो बात क्या है कि यहाँ पे वेस्ट टू वेल्थ है, यानी कि कचड़े से धन क्रिएट करना, ये एक यहाँ पे फंडा लाया गया है। कुछ टेक्नोलॉजीज़ है जो कि यहाँ पे देखते हैं कि कैसे उसका इस्तेमाल करके हम लोग कचड़े से धन उसको बना सकते हैं। तो सबसे पहला है कि प्लाज्मा आर्क गैसिफिकेशन प्रोसेस है। तो इसमें क्या होता है कि इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ किया जाता है और हाई टेम्परेचर प्लाज्मा आर्क जो कि 3000 डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा है उसे जनरेट किया जाता है एक प्लाज्मा रिएक्टर के अंदर। और इसमें क्या होता है कि कचड़े को ना सिन गैस में कन्वर्ट किया जाता है। It means कि जितने भी कचड़े हैं उसको इतना हाई टेम्परेचर में मीन्स आप समझ सकते हो थ्री थाउजेंड डिग्री सेल्सियस, हम लोग यहाँ पे थर्टी डिग्री सेल्सियस पार होता है, फोर्टी डिग्री सेल्सियस पार होता है, तो हम लोग की हालत ख़राब हो जा सकती है। और इतना ज़्यादा टेम्परेचर में जो कचरा है उसको सिन गैस में कन्वर्ट किया जाता है, जिसमें कि सिन गैस में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और यहाँ पे एच टू होता है, हाइड्रोजन होता है। तो इससे आप लोग देखो कि यहाँ पे क्या हुआ कि पहली ये टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके हम लोग वेस्ट से यहाँ पे वेल्थ बनाएंगे। अब वेल्थ से क्या होगा, तो देखिए सिन गैस जो है इसको हम लोग गैस इंजन में यूज़ करते हैं जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है। साथ ही जो रेसिड्यूअल ऐश होते हैं उसको हम लोग सीमेंट के साथ मिक्स करते हैं और जितने भी ब्रिक्स वगैरह बनते हैं, यानी कि जो ईंट वगैरह बनते हैं, जो घर वग-, घर वगैरह बनाने में कंस्ट्रक्शन वर्क में उसका इस्तेमाल किया जाता है, तो उसमें हम लोग इसको इस्तेमाल कर लेते हैं। तो हो गया ना ये waste to wealth creation. Second क्या है, बायोगैसिफिकेशन। बायोगैसिफिकेशन में क्या करते हैं कि यहाँ पे कचरे का कुछ कंपोनेंट को एनएरोबिक यानी कि ऑक्सीजन की कमी में इस इन्वायरमेंट में डिकम्पोज कराते हैं और बायोगैस जो है उसको लिबरेट कर देते हैं। It means कि एरोबिक इन एनएरोबिक आपको पता होगा, एनएरोबिक कहने का मतलब है कि जिसमें ऑक्सीजन ना हो, एरोबिक कहने का मतलब है कि ऑक्सीजन के प्रेजेंस में। तो बायोडिग्रेडेबल कंपोनेंट ऑफ जो यहाँ पे वेस्टेज है ना, इसके, इसको हम लोग जो है ऑक्सीजन के कमी में हम लोग इसको डिकम्पोज करते हैं और साथ ही साथ जो बायोगैस होता है उसको यहाँ पे लिबरेट कर दिया जाता है। वेल्थ क्या हो गया कि जो बायोगैस है उसको हम लोग फ्यूल जैसा यूज़ कर पाते हैं कुकिंग के लिए, गैस इंजन में यूज़ कर सकते हैं जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो। रेसिडुअल जो स्लरी है यहाँ पे बायोगैस प्लांट का, तो उसको कम कन्वर्ट करते हैं कंपोस्ट में, वो भी वर्मी कंपोजिट कंपोस्टिंग के थ्रू, और फिर इसको हम लोग ऑर्गेनिक फार्मिंग में यूटिलाइज़ करते हैं। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं।
<clears throat> तो खाद वगैरह में कन्वर्ट भी किया जाता है, है ना, तो उसके फिर हम लोग ऑर्गेनिक फार्मिंग में इस्तेमाल करते हैं। तो ये भी हो गया ना वेस्ट टू आपका वेल्थ। उसके बाद थर्ड है यहाँ पे कि बायोमास वेस्ट डिस्पोजल। तो बायो, बायोमास वेस्ट है, जैसे कि आप बायोमास वेस्ट क्या होता है, जितने भी पौधे से रिलेटेड, जैसे पत्ते हो गए, सूखे पत्ते हो गए, डेड ब्रांचेज हो गया, सूखे घा-, घास हो गए, तो ये सब क्या होते हैं, ये बायोमास वेस्ट होते हैं जो आप अपने गार्डन में भी देख सकते हो। तो ये सब जो है ना डिपो, इसको पहले डिस्पोज किया जाएगा, first shredding it to suitable size followed by mixing with the slurry of biogas digester. तो यहाँ पे एक मशीन होती है जिसे बायोगैस डाइजेस्टर कहते हैं, इसके साथ इसको मिक्स किया जाता है। पहले फर्स्ट टाइम में जितने भी ये आपका ब्रांचेस होते हैं, सूखे टहनी, सूखे आपके जो बत-, पत्ते हो, सूखे घास हो, उसको इस, अ, मशीन में डाल के मिक्स किया जाता है। और ये मिक्सचर जो है फिर यहाँ पे फीड स्टॉक जैसा यूज़ किया जा सकता है, या फिर यहाँ पे फ्यूल जैसा भी यूज़ कर सकते हैं कुकिंग में। अब यहाँ पे वेल्थ क्या हो गया कि ये जो ब्रिकेट्स है इसको हम लोग सिन गैस के प्रोडक्शन में यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो ऐश यहाँ पे आपका प्रोड्यू-, प्रोड्यूस होता है ब्रिकेट के बर्निंग से, तो इसको सीमेंट के साथ मिक्स करके अगेन यहाँ पे ब्रिक बना सकते हैं। तो यही सारी प्रोसेस यहाँ पे किया जा रहा है कि जो भी कचड़े हैं ना उसको एक तरीके से मशीन के अंदर रखकर उसको कन्वर्ट किया जा रहा है किसी और फॉर्म में, फिर उसके तरीके से हम लोग जो है उसको और भी फॉर्म में यहाँ पे कन्वर्ट करके उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि अल्टीमेटली वेल्थ जनरेट हो। ओके, तो फिर यहाँ पे आप देखो कि सबसे फेमस यही है पैरालिसिस। इसमें क्या होता है ना कि पॉलीमर वेस्ट होते हैं जिसको बहुत ज़्यादा टेम्परेचर में हीट किया जाता है और इसकी टेम्परेचर होती है 400 से 600 डिग्री सेल्सियस एनारोबिक एनवायरनमेंट में, जहाँ पे ऑक्सीजन ना हो, और एक सही तरीके का कैटलिस्ट को यूज़ करके। तो यहाँ पे क्या होता है कि आप देखो कि जो नॉन कंडेंस्ड सिन गैस है और जो क्रूड कच्चा जो ऑयल होता है पैरालिसिस ऑयल का, इसको हम लोग यहाँ पे हीटिंग पर्पज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं। और जो सॉलिड रेसिड्यू हो जाता है जिसे हम लोग चार कहते हैं, तो इसको बायोगैस के साथ मिक्स करेंगे और फिर यहाँ पे ब्रिकेट जो है ये अब हमारा फॉर्म हो जाएगा। तो प्रोडक्शन होगा ब्रिकेट का, तो इसको क्या है कि फीड स्टॉक जैसा यूज़ कर सकते हैं या फिर कुकिंग के लिए भी हम लोग एज ए फ्यूल इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी यहाँ पे डिफरेंट तरीके का यूज़ आप देख सकते हो। तो पैरालिसिस एक बहुत ही फेमस ये आपका आज के भी डेट में इसको यूज़ किया जाता है कहीं कहीं पे, जो कि वेस्ट टू वेल्थ जनरेट करने के लिए होता है। साथ ही साथ यहाँ पे अच्छा इतनी ही बातें की जा रही है। तो दीज आर सम मेथड्स जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका अगर पूछा जाए तो प्लीज़ इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। तो इस तरीके से इसको याद रखना है। मीन्स यहाँ पे प्लाज्मा आर्क गैसिफिकेशन है, बायोगैसिफिकेशन है, बायोमास वेस्ट डिस्पोजल है और पैरालिसिस है। ओके, तो अल्टीमेटली हम लोग या तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए यूज़ करेंगे या तो सीमेंट के साथ उसको मिक्स करके ब्रिक्स को प्रोड्यू-, प्रोडक्शन में यूज़ करेंगे। साथ ही साथ अधिकतर हम लोग यही काम कर रहे हैं, सिन गैस में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो इस तरीके से याद रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं स्टॉकहोम कन्वेंशन। तो ये one of the most important convention है जिसमें कि बात की जाती है कि पीओपी को बैन करना। सो व्हाट इज़ पीओपी? इसको कहते हैं परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट, यानी कि ऐसे, अ, सबस्टांस जिसके कारण पॉल्यूशंस जो है हमारे इन्वायरमेंट में बढ़ते जा रहे हैं। तो 7 यहाँ पे अभी फिर से रेटिफाई किया गया है कैबिनेट के द्वारा, जो 7 यहाँ पे पीओपी है उसको बैन करने की बात की जा रही है। अब यहाँ पे ये है क्या है तो एक बार नाम देख लीजिए, रटने की ज़रूरत नहीं है। ये आप देख सकते हो कि क्लोरिडॉन है, और हेक्सा ब्रोमो बाइनेलॉल है। और उसके बाद आप लोग नाम वगैरह देख सकते हो। और फिर यहाँ पे भी आप देख सकते हो ये टेट्रा पेंटा है। और फिर उसके बाद ये पेंटा क्लोरोबेंजीन है, हेक्सा ब्रोमो साइक्लोडिकेन है and next is hexa chlorobutadiene है। तो इतने सारे सेवन यहाँ पे आपका बैन किया गया है और जो भी स्टॉकहोम कन्वेंशन में लिस्टेड है। तो कैबिनेट के द्वारा यहाँ पे अपनी पावर को डेलीगेट किया गया है। साथ ही साथ वो फिर से केमिकल्स को रेटिफाई कर रहे हैं कि कौन-कौन सी केमिकल्स को जो है बैन करना है। फाइन। तो ये जो रेटिफिकेशन प्रोसेस है इससे क्या होगा कि इंडिया जो है वो ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी को एक्सेस कर पाएंगे। और ये ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी क्या है, तो एक यहाँ पे फंड यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, यानी कि फिनेंशियल रिसोर्स यहाँ पे देते हैं कि अपने यहाँ हम लोग जो भी नेशनल इम्प्लीमेंटेशन प्लान लेकर आ रहे हैं तो उसको बेटर तरीके से इम्प्लीमेंट कर सके। तो नेशनल इम्प्लीमेंटेशन प्लान क्या है कि कंट्री की जो ऑब्लिगेशन है स्टॉकहोम कन्वेंशन को लेकर, तो उसकी रिक्वायरमेंट को हम लोग मीट कर सके, तो उसके लिए भी हम लोग को फ़ंड की ज़रूरत होती है। अब फ़ंड कहाँ से मिलता है, तो यही सारे ग्लोबल जो इन्वायरमेंट फैसिलिटी है ये फ़ंड प्रोवाइड करते हैं ग्लोबल लेवल पे कि कोई भी कंट्री को, स्पेशली फॉर डेवलपिंग कंट्रीज़ है, तो डेवलपिंग कंट्रीज़ अगर अपने यहाँ इस तरीके का प्रोसेस कर रही है और वो कोशिश कर रही है पॉल्यूटेंट को कम करने का, तो उन्हें यहाँ से मदद मिलता है। अब हम लोग समझते हैं कि स्टॉकहोम कन्वेंशन होता क्या है। स्टॉकहोम कन्वेंशन एक ग्लोबल ट्रीटी है जिसमें ह्यूमन हेल्थ और इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने का काम किया जाता है, वो भी यहाँ पे जितने भी सबस्टांस जो पॉल्यूटेंट है उससे। अब सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि ये लीगली बाइंडिंग है, यानी कि कानूनी तौर पर ये बाइंडिंग है, ये मानना होगा जितने भी स्टॉकहोम कन्वेंशन के जो भी मेंबर है अगर वो इस कन्वेंशन को रेटिफाई किए हैं तो उनको अपने कंट्री में कंपलसरी है कि इस तरीके से रिलेटेड कानून को लाना होगा और जो भी इसकी रूल्स रेगुलेशन है उसको फॉलो करना होगा। तो ये लीगली बाइंडिंग है। इंडिया रेटिफाई की कर चुका है ऑलरेडी 2006 में, ठीक है, यानी कि हम लोग भी अपने यहाँ इस तरीके की रूल्स को लेकर आ रहे हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के द्वारा एक rules of POP, regulation of POP rules 2018 में लाया गया था, वो भी हमारे यहाँ जो कानून है इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के तहत। तो पीओपी जो है कुछ केमिकल सबस्टांस होते हैं जो कि हमारे इन्वायरमेंट में बहुत लंबे समय तक रह जाते हैं। तो ये सारे जो सेवन आप नाम देख रहे हो तो कुछ ऐसे केमिकल्स हैं ना जो कि काफ़ी लंबे समय तक, लंबे समय तक कहने का मतलब है कि 50-100 साल तक भी वो हमारे इन्वायरमेंट में एग्जिस्ट करते हैं और उसके कारण जो है हमारा हेल्थ, हमारे इन्वायरमेंट का हेल्थ और जितने भी जो स्पीसीज़ होते हैं जानवर वगैरह सबकी हेल्थ को ये एडवर्सली अफेक्ट करते हैं। तो उनके यूज़ को, उनके ट्रांसपोर्टेशन को बैन करने की बात की जाती है। अगर ये पीओपी सबस्टांस से एक्सपोजर हो, यानी कि इस तरीके की चीज़ें, इस तरीके का जो हार्मफुल केमिकल सबस्टांस अगर इन्वायरमेंट में इस तरीके से फैले रहे तो इससे कैंसर होती है, हमारे सेंट्रल और जो पेरिफेरल जो नर्वस सिस्टम है वो डैमेज होता है, हमारे इम्यून सिस्टम से रिलेटेड कुछ डिजीजेज होती है, कुछ रिप्रोडक्टिव डिसऑर्डर देखने को मिलेगा और चाइल्ड डेवलपमेंट में भी प्रॉब्लम्स देखने को मिलेगी। फाइन, तो ये कुछ यहाँ पे बेसिक है, बट एक आपका इंपॉर्टेंट है ऑर्गेनो क्लोरीन। तो ऑर्गेनोक्लोरीन है क्या? इस एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बताया गया है कि ऑर्गेनोक्लोरीन जो है ये एक रीज़न देखने को मिलता है मिस्ट्री डिजीज़ के पीछे, यानी कि कुछ डिजीज़ेस ऐसी होती है ना जिसका कारण नहीं पता चलता है उसके आउटब्रेक का और उसके स्प्रेड होने का। तो ऐसे कुछ मिस्ट्री डिजीज़ेस है जिसके पीछे जो है कहा जा रहा है कि ऑर्गेनोक्लोरीन जो है वो इसका एक हाथ हो सकता है, जिससे कि 450 पेशेंट को सीजर में, नौसिया में, डिजीनेस, हेडेक इस तरीके का इम्पैक्ट देखने को मिला है। ऑर्गेनोक्लोरीन अगर देखें तो ग्रुप ऑफ क्लोरिनेटेड कंपाउंड है जो कि एक पीओपी के क्लास से ये आपका निकल कर आ रहा है। ये रिलेटिवली काफ़ी चीपर है और इसको यूज़ किया जाता है पेस्टिसाइड जैसा। एशिया में आप देखो 40% जो सारे पेस्टिसाइड्स होते हैं उसमें आप देखो कीटनाशक दवा जैसे कि कीड़े मकोड़े मारे जाते हैं मेनली एग्रीकल्चर में, तो वो सब जो है ना ऑर्गेनोक्लोरीन उसमें प्रेजेंट होते हैं। और इससे क्या है कि एडवर्स इफेक्ट ज़रूर होगा हमारे सेंट्रल और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में, लेकिन कुछ मिस्ट्री डिजीज़ भी है जिसका कारण नहीं पता होता है, तो वैसे डिजीज़ का भी कारण बताया जा रहा है कि ऑर्गेनोक्लोरीन हो सकता है। ओके, तो पूछा जा सकता है कुछ ऐसे न्यू तरीके के केमिकल्स निकल कर आते हैं जो हमारे हेल्थ और इन्वायरमेंट के लिए बेटर नहीं होता है और डेंजरस होता है, तो उस, उस पर जो है UPSC बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाते हैं अपने। नेक्स्ट आते हैं environmental performance index. Yes, this index is very important. सबसे पहले ये इंडेक्स रिलीज़ कौन करता है? तो ये रिलीज़ किया जाता है येल यूनिवर्सिटी के द्वारा। ये बाई एनुअल इंडेक्स है और इसमें जो है 180 कंट्रीज़ में रैंक किया जाता है। टोटल 32 परफॉर्मेंस इंडिकेटर होते हैं, 11 कैटेगरीज होती है जिसमें कि मेनली देखा जाता है कि इन्वायरमेंट की हेल्थ कैसी है, इन्वायरमेंट कैसा है, ठीक है। साथ ही आप देखो इकोसिस्टम कैसा है। इसमें आप देखो तो 180 कंट्रीज़ को यहाँ पर रैंक किया जाता है और 32 जो यहाँ पे कैटेगरीज है वो डिफरेंट डिफरेंट है कि उस कंट्री की एयर क्वालिटी कैसी है, साफ़ सफाई कैसा है, ड्रिंकिंग वाटर अवेलेबल है कि नहीं, हेवी मेटल का क्या सीन है और वेस्ट मैनेजमेंट कैसे किया जाता है, हैबिटाट, इकोसिस्टम सर्विस हो गया, फिशरीज हो गई, क्लाइमेट चेंज हो गया, पोल्यूशन इमिशन है, वाटर रिसोर्स और एग्रीकल्चर है। तो ये सारे कुछ डिफरेंट फील्ड है, 11 कैटेगरीज है जिसमें कि यहाँ पे देखा जाता है किसी कंट्री में इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस कैसा है। ओवरऑल अगर हम लोग रैंकिंग देखें तो यहाँ पे इन्वायरमेंटल जो चैलेंजेस है उसको किस तरीके से कोई कंट्री एड्रेस कर रही है उसके ऊपर ये देखा जाता है। की फाइंडिंग देख लेते हैं हम लोग अपने भारत के बारे में। तो हमारा इंडिया जो है 168 रैंक है, यानी कि हम लोग नीचे से टॉप कर रहे हैं 180 कंट्रीज़ में। चलिए कुछ तो हमारी रैंक सुधार हुई है क्योंकि 2018 में 177 था, तो बिल्कुल नीचे से टॉप किए थे, अभी तो हमारी रैंक और भी ज़्यादा ऊपर हो चुकी है, तो ये खुशी की बात है। इंडिया जो है बहुत नीचे स्कोर कर रहे हैं इवन सारे ऑल फाइव की पैरामीटर्स में। साउथ एशिया कंट्रीज़ में आप देखोगे तो अफगानिस्तान को छोड़कर सारे लोग इंडिया से आगे हैं। अगर हम लोग इंडेक्स में देखें तो इंडिया को यहाँ पे रीडबल करना होगा जो नेशनल सस्टेनेबिलिटी एफर्ट्स है, जैसे कि हमारे यहाँ एयर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, वाटर की क्वालिटी भी गंदी होते जा रही है। जैसे आप देख रहे हो कि वाटर कंटामिनेशन की जो प्रॉब्लम है वो हर एक रिवर में देखने को मिल रहा है, चाहे वो गंगा रिवर हो, यमुना रिवर हो, साउथ की रिवर हो। तो इसलिए हम लोग को इसकी क्वालिटी अच्छी करनी होगी, एयर क्वालिटी इंप्रूव करना होगा, Biodiversity पे ध्यान देना होगा और क्लाइमेट चेंज से होने वाले जो प्रॉब्लम निकल कर आ रहे हैं उसे हम लोग ज़रूर टैकल करना होगा हमें। तो अगर हम लोग इस तरीके का काम करेंगे और दुगनी तेज़ी से करेंगे तभी जाकर हमारा जो है कुछ भला हो सकता है, ऐसा इसमें कहा गया है। फाइन, तो यहाँ पे हमारा पोल्यूशन चैप्टर कंप्लीट होता है। अब हम लोग आते हैं Biodiversity के चैप्टर में, जो कि अगेन वेरी इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चंस तो बनते ही है। तो देखते हैं सुपर ईयर फॉर Biodiversity कहा जा रहा है। तो सुपर ईयर ईयर क्यों कहा जा रहा है? 2020 जो है ये सुपर ईयर कहा जा रहा है Biodiversity के लिए। स्ट्रैटेजिक प्लान फॉर Biodiversity है, जिसमें कि 20 ग्लोबल इकाई टारगेट जो है वो अडॉप्ट किया गया था 2010 के एंड्स में, और ये 2010 में इसको अडॉप्ट किया गया था और 2020 में ये एंड हो गया। ठीक है, तो 20 यहाँ पे टारगेट था। एक एक करके सब हम लोग देखेंगे। सबसे पहले समझिए कि हमारा जो स्ट्रैटेजिक प्लान फॉर Biodiversity था ये 10 साल का था, जो कि हम लोग इकाई टारगेट को ही लेकर अपने कंट्री में इसको बनाए थे। तो अगर हम लोग इसको 10 साल का देखें, सबसे पहले ये जो प्लान हमारे यहाँ लाया गया था ये आपका सीबीडी के द्वारा लाया गया था, कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल Diversity के द्वारा। तो ये टेंथ मीटिंग जब हुई थी कॉप टेन का, कहाँ हुआ था? जापान में, तब उस समय हम लोग अपने कंट्री में इसको अडॉप्ट किए थे। स्ट्रैटेजिक प्लान है जिसमें कि एक अच्छा खासा विजन रखा गया है, मिशन रखा गया है, ट्वेंटी टारगेट है जिसको कि फाइव कैटेगरी स्ट्रैटेजिक गोल्स में इसको ऑर्गेनाइज किया गया था और इसको हम लोग कहते हैं इकाई Biodiversity टारगेट। ठीक है, विजन मिशन क्या था इस इकाई Biodiversity टारगेट का, ये समझिए। विजन ये है कि हम लोग को नेचर और नेचर के साथ हार्मनी के साथ जीना है और कब तक, तो ट्वेंटी फिफ्टी तक। Biodiversity को बहुत ज़्यादा वैल्यू देने की ज़रूरत है, कंजर्व करने की ज़रूरत है, अगर वो बर्बाद हो रहा है तो रीस्टोर करने की ज़रूरत है और एकदम वाइजली यानी बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल करते हुए उसको इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। अगर हम हम लोग अपने इकोसिस्टम सर्विस को मेंटेन करेंगे, सस्टेनेबल तरीके से हेल्दी प्लानट रखेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा, सारे लोगों को यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा। तो ऐसा विजन था। मिशन क्या था? मिशन था कि जो भी यहाँ पे अर्जेंट एक्शन लेनी है, इफेक्टिव तरीके से एक्शन लेनी है, जिससे कि जो लॉस हो रहा है हमारे Biodiversity का उसको हम लोग बचा सके। तो ऑब्वियस है कि उस स्टेप में हम लोग को काम करना है और 2020 इकोसिस्टम के साथ यहाँ पे इंश्योर किया जा रहा है कि एक रेजिलिएंट और हम लोग कंटिन्यू करेंगे कि कैसे एसेंशियल सर्विस जो है सारे लोगों को प्रोवाइड किया जा सके। तो एक ये विजन है, मिशन है, इन दोनों पर हम लोग को ध्यान देना था। अब इम्प्लीमेंटेशन देखते हैं कि हमारे यहाँ जो स्ट्रैटेजिक प्लान यहाँ पे लाया गया था दस साल का, उसमें क्या-क्या बातें थी। तो अपडेट किया जा रहा है हमारे यहाँ जो नेशनल Biodiversity स्ट्रैटेजी और एक्शन प्लान था, जिस तरीके से हम लोग ये दस साल का लाए उसी हिसाब से इसको भी हम लोग डेवलप किए, अपडेट किए। नेशनल टारगेट हम लोग डेवलप किए जो कि यहाँ पे इस प्लान को लेकर, और जो इकाई Biodiversity टारगेट है उसको भी लेकर, जो कि एक फ्लेक्सिबल फ्रेमवर्क था, और हम लोग अपने यहाँ जो भी स्ट्रैटेजिक प्लान था उसके साथ इसको इंटीग्रेट किए, अडॉप्ट किए जितने भी अपडेटेड यहाँ पे हमारा जो प्लान था। साथ ही साथ यहाँ पे पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट के जैसा रिपोर्ट भी प्रोग्रेस के ऊपर आते गया हर समय, और एक आपका नेशनल रिपोर्ट लाया, लाया गया। सिक्स जो नेशनल रिपोर्ट था ये देखा गया कि इंडिया जो है वो अपने ट्रैक पे है, और ट्वेल्व जो यहाँ पे टोटल हमारे यहाँ का टारगेट था उसमें से नाइन हम लोग अचीव करने के कगार में हैं और एक जो है हम लोग ज़रूर करेंगे, उसको कुछ ही दिनों में कर लेंगे। और मूविंग टुवर्ड्स है कि दो जो हम लोग के यहाँ पे टारगेट है वो इनसफिशियंट रेट में अभी चल रहे हैं। तो इस तरीके का जो है सिक्स नेशनल रिपोर्ट निकल कर आया था, तब हमें बताया गया था। आज के डेट में अगर देखें तो कुछ नेगोशिएशन किया जा रहा है जिससे कि जो post 2020 global biodiversity framework है वो आगे इसके लिए कुछ डेवलप किया जा सके। तो ठीक है, इतनी बातें हैं, लेकिन इससे पहले यहाँ पे कुछ चीज़ें देख लेते हैं हम लोग सीबीटी के बारे में। तो ये है कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, एक इंटरनेशनल मल्टीलैटरल ट्रीटी है जो कि इसको 1992 में ओपन किया गया था सिग्नेचर करने के लिए, और साथ ही साथ ये रियो द अर्थ समिट था उसी में इसको लाया गया था। सीबीटी में आप देखो कि आज के डेट में 196 पार्टीज़ है और हम लोग भी इसमें से एक मेंबर हैं। ठीक है, थ्री मेन ऑब्जेक्टिव इसका क्या है ये देख लेते हैं। तो थ्री मेन ऑब्जेक्टिव अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे सबसे पहला है कि Biodiversity को जो उसे कंजर्व करना है, सस्टेनेबल यूज़ करना है जो भी बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के कंपोनेंट है। सस्टेनेबल यूज़ करने का मतलब है कि आज के डेट में जो भी सारी चीज़ें हमें नेचर से मिल रहा है वो आगे आने वाले जनरेशन को भी उसी तरीके से मिलते रहे। साथ ही फेयर और इक्विटेबल शेयरिंग होना चाहिए, यानी कि जो बेनिफिट हमें नेचर से आज के डेट में मिल रहा है वो हम लोग बेनिफिट जो है एक दूसरे के साथ शेयर भी करें। तो ये तीन यहाँ पे कॉम्पोनेंट थे। साथ ही साथ यहाँ पे तीन आपको जो है एग्रीमेंट भी देखने को मिलेगा। एक तो है कार्टेजीना प्रोटोकॉल, सेकंड है नागोया प्रोटोकॉल और थर्ड भी है नागोया कुआलालंपुर प्रोटोकॉल है। तो सबसे पहला जो कार्टेजीना प्रोटोकॉल है ये तो बायोसेफ्टी के बारे में बात कर रहे हैं। इसका एम यही है कि सेफ तरीके से जो है यहाँ पे सेफ रखना है, हैंडल हैंडलिंग करना है, ट्रांसपोर्ट करना है और जितने भी लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स हैं उनको इस्तेमाल करना है। जितने भी जीवित यहाँ पे मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स हैं, तो लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स के बारे में बात किया जा रहा है ये कार्टेजीना प्रोटोकॉल में, ठीक है, बायोसेफ्टी के साथ, यानी कि जितने भी लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी बायोसेफ्टी के बारे में बात की जाती है। सेकंड नागोया प्रोटोकॉल है जो कि कहा जा रहा है कि access and benefit sharing, it means कि नेचर से हम लोग जो भी एक्सेस, हम लोग जो भी आज के डेट में एक्सेस कर पा रहे हैं तो एक तरीके का हम लोग को शेयर करना है उसकी बेनिफिट को भी। तो यूटिलाइजेशन जो है वो बेटर तरीके से होना चाहिए और शेयरिंग के साथ होना चाहिए। उसके बाद नागोया जो कि आपका कुआलालंपुर सप्लीमेंट प्रोटोकॉल है, ये है liabilities and redress to the Cartagena protocol on biodiversity biosafety. Actually इसमें क्या है ना कि जो भी कंजर्वेशन और सस्टेनेबल यूज़ है Biodiversity का उसको कंट्रीब्यूट करने के लिए कहा जा रहा है। साथ ही यहाँ पे क्या है कि सस्टेनेबल यूज़ हो Biodiversity का by providing international rules and protection in the field of liabilities and redress relating to living modified organisms. यहाँ पे कहा जा रहा है कि हमें कंजर्वेशन और सस्टेनेबल यूज़ करना है। कार्टेजीना प्रोटोकॉल में क्या था कि मेनली जितने भी लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स है उनका यहाँ पे जो है उसको बायोसेफ्टी के साथ रखना है, उसको सेफ्टी के साथ हैंडलिंग करनी है।
और ट्रांसपोर्ट भी करना है और यूज़ भी करना है, ठीक है। अब उसमें क्या है कि कंजर्व करने की भी बात की जा रही है, तो इस चीज़ को ऐड किया गया है कुआलालंपुर सप्लीमेंट में भी। तो ये तीनों आपको याद रखना है जो कि किसके अंदर है, तो ये आपका आ जाता है कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल Diversity के अंदर। अब बात करते हैं कि हमारे यहाँ का क्या स्ट्रैटेजिक गोल है और इकाई टारगेट के अंदर क्या क्या था। इकाई टारगेट के अंदर आपको टोटल ट्वेल्व टारगेट, ट्वेंटी टारगेट देखने को मिलेगा, ये आप लोग देख सकते हो। एक सेकेंड, इसे हम लोग जो है ना कंसाइज वे में अपने यहाँ पाँच टारगेट लेकर आए थे। ये इकाई टारगेट है ऑल ओवर ग्लोब का, ये हमारे यहाँ का है कन्वेंशन ऑन Biodiversity, बायोलॉजिकल Diversity. तो अगर हम लोग इकाई टारगेट देखें तो ये चार टारगेट को मिलाकर हम लोग एक टारगेट लेकर आए थे। तो चार टारगेट में क्या था कि सबसे पहले हमें अवेयरनेस इंप्रूव करना है Biodiversity को लेके, मेन स्ट्रीम Biodiversity पे ध्यान देना है, रिफॉर्म अगर किया जा रहा है तो उसके लिए इंसेंटिव्स देनी है और इम्प्लीमेंटेशन प्लान लेकर आना है सस्टेनेबिलिटी के लिए। इन चारों को मर्ज करके अपने कंट्री में हम लोग क्या लेकर आए कि जो भी कॉजेज़ हैं उसको हम लोग एड्रेस करेंगे Biodiversity से रिलेटेड। फाइन। अब नेक्स्ट यहाँ पे आप देखो कि यहाँ पे क्या क्या है कि जो हैबिटाट लॉस हो रहा है, यानी कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं या फिर जितने भी हमारे यहाँ के जीव जंतु है उनके रहने का जगह जो लॉस हो रहा है उसको देखना है, ज़मीन जो बर्बाद हो रही है, डिग्रेड हो रही है उसको देखना है, फिश को जो फिशरी है उसको सही तरीके से करना है, पॉल्यूशन कम करना है, फार्मिंग को सस्टेनेबल बनाना है और यहाँ पे जो इन्वेसिव स्पेसीज़ है जो कि हमारे मेन स्पेसीज़ को हार्म पहुँचाते हैं तो उनको टैकल करना है और जो क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट है उसको कम से कम करना है। इन सबको मिलाकर हमारे यहाँ एक टारगेट था कि हम लोग को यहाँ पे प्रेशर और जो प्रेशर है उसे कम करना है और सस्टेनेबल यूज़ प्रमोट करना है। तो इसे इन इन सबको मिलाकर हम लोग ये एक अपने यहाँ टारगेट लाए, सेकेंड टारगेट। फिर नेक्स्ट क्या है कि हमें यहाँ पे क्रिटिकल जितने भी साइट्स है, यानी कि ऐसी जगह जहाँ पे बहुत ही दयनीय स्थिति है तो उनको प्रोटेक्ट करना और मैनेज करना है। साथ ही कुछ ऐसी स्पेशीज़ हैं जो कि आज के डेट में उनकी प्रजाति कम होते जा रही, प्रजाति विलुप्त होते जा रही है और पॉपुलेशन कम होते जा रहा है, तो उसे हमें मेंटेन करना है, प्रिवेंट करना है और जो जेनेटिक डाइवर्सिटी है उसे हम लोग मेंटेन करना है। यानी कि आप लोग हर एक भिन्न भिन्न प्रजाति देखते हो तो एटलीस्ट हमारे यहाँ डाइवर्सिटी मेंटेन हो, हो उसको हम लोग को ध्यान में रखना है। इन तीनों को मर्ज करके हम लोग अपने यहाँ लाए हैं एक सेफगार्ड इकोसिस्टम, यानी कि जो भी स्पीसीज और जीन हैं उनको एक बेटर तरीके का सेफगार्ड प्रोवाइड करना है, ऐसा इकोसिस्टम लेकर आना है। नेक्स्ट है यहाँ पे है कि सेफगार्ड इकोसिस्टम सर्विस है और जो डिग्रेडेड फॉरेस्ट है, यानी कि जहाँ पे पहले जंगल था अब वहाँ पे जंगल नहीं है तो उसको फिर से रिस्टोर करना है। साथ ही एक्सेस एंड बेनिफिट शेयरिंग का जो फंडा है उसको इम्प्लीमेंट करना है। इन तीनों को मर्ज करके हम लोग अपने यहाँ फोर्थ टारगेट जो लाए हैं वो है कि हमें जो बेनिफिट मिल रहा है Biodiversity से उसे इन्हांस करना है और इकोसिस्टम पे भी ध्यान देना है। नेक्स्ट अगर आए, नेक्स्ट और लास्ट जो फाइव टारगेट है वो क्या है कि हमें यहाँ पे जो एन बी एस ए है इसे हम लोग इम्प्लीमेंट करना है, ट्रेडिशनल नॉलेज को हमें प्रोटेक्ट करना है, Biodiversity नॉलेज को शेयर करना है और जो कंजर्वेशन फाइनेंस है उसे हम लोग को बढ़ाना है।
तो जो भी खर्चे होंगे यहाँ पे कंजर्व करने के लिए उन सारी चीज़ों को बढ़ाना है। इन सबको मिलाकर हमारे यहाँ लास्ट टारगेट लाया गया कि जो यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन है उसे इन्हेंस करना है और कैसे, तो प्लानिंग करके, नॉलेज यहाँ पे मैनेज करके और कैपेसिटी बिल्डिंग करके। फाइन। तो ये ट्वेंटी इकाई टारगेट था जिसे हम लोग कंप्रेस करके अपने यहाँ फाइव टारगेट लेकर आए। तो क्या क्या गोल था कि जो भी यहाँ पे कॉजेज़ है Biodiversity के लॉस का उसे एड्रेस करना है, साथ ही सस्टेनेबल यूज़ को हम लोग को प्रमोट करना है, साथ ही सेफगार्ड इकोसिस्टम लेकर आना है और इन्हांस करना है बेनिफिट जो कि हम लोग Biodiversity से ले सके, और इम्प्लीमेंटेशन को भी इन्हांस करना है जो कि हम लोग प्लानिंग के साथ कर सकते हैं, नॉलेज मैनेज करके कर सकते हैं और कैपेसिटी बिल्डिंग के साथ कर सकते हैं। So these are the five goals under which C B D strategic goals. Okay, और इसके अलावा यहाँ पे देखो कि जो national Biodiversity target of India है ये ट्वेल्व है। तो ये क्या क्या है एक बार नज़र डाल लेते हैं। तो इस पर इतना ध्यान देने की ज़रूरत नहीं, बट एक बार नज़र आप लोग डाल लीजिए। मेनली आप लोग को सीबीडी के बारे में ध्यान रखना है। तो सबसे पहला क्या है कि कंट्री की जो पॉपुलेशन है उसके प्रोपोर्शन को देखते हुए यूथ को अवेयर करने की ज़रूरत है, साथ ही साथ प्लानिंग करने की ज़रूरत है, और जो भी यहाँ पे डिग्रेडेशन हो रहा है, फ्रेगमेंटेशन हो रहे हैं, नेचुरल हैबिटाट का लॉस हो रहा है, उसे हम लोग को यहाँ पे फिर से रीस्टोर करना है। इन्वेजिव जो एलियन स्पीसीज़ होते हैं, जैसे आप देखते हो ना कि कुछ ऐसे पेड़ पौधे उगाते हैं जो कि मेनली हमारे जो मेन गार्डनिंग के जितने भी पेड़ पौधे फूल पत्ती के जो होते हैं उसे डिस्टर्ब करते हैं, तो उन सबको हम लोग को यहाँ पे टैकल करके चलना है। और एक सस्टेनेबल मैनेजमेंट का एडॉप्शन करना है कि कैसे हम लोग सस्टेनेबल तरीके से मैनेज करें अपने एग्रीकल्चर को, फॉरेस्ट्री को और फिशरीज़ को। साथ ही साथ यहाँ पे बात की जा रही है कि जो भी यहाँ पे एरिया है, इकोसिस्टम है, Biodiversity स्पीसीज़ है, उन सबको यहाँ पे प्रोटेक्ट करना है। जेनेटिक डाइवर्सिटी को मेंटेन करके रखना है अपने यहाँ, इकोसिस्टम सर्विसेज को मेंटेन करके रखना है, जिसमें कि यहाँ पे water, human health, livelihood, wellbeing से रिलेटेड है, और जेनेटिक रिसोर्सेज का एक्सेस होना चाहिए, फेयर और इक्विटेबल शेयरिंग होनी चाहिए। जो भी बेनिफिट यहाँ पे Biodiversity से अराइज हो रही है वो सबको मिलना चाहिए। साथ ही यहाँ पे पार्टिसिपेटरी हो और national Biodiversity action plan better तरीके से लेकर आए, और साथ ही साथ ट्रेडिशनल नॉलेज भी यहाँ पे आ, उसका भी इस्तेमाल करना है। जैसे आप देखो कि जंगलों में कुछ कम्युनिटीज़ रहते हैं, जैसे शेड्यूल ट्राइब्स के लोग रहते हैं, तो उनको बहुत ज़्यादा आइडिया होता है कि कैसे जंगल को कंजर्व करना है, तो उन सब के इंक्लूजन से ही काम हो सकता है, तो उनको भी इंक्लूड करना है, पार्टिसिपेटरी बढ़ाना है। साथ ही स्ट्रैटेजिक प्लान होना चाहिए Biodiversity का, जो कि दस साल का था, तो उसे भी हम लोग को आगे लेकर चलना है। सो ये एक प्लान था जिसको आप लोग को ध्यान रखना है, ठीक है। इससे रिलेटेड न्यूज़ अगर हम लोग देखें तो बात करते हैं यहाँ पे रिलेटेड न्यूज़ जो कि है ग्लोबल Biodiversity आउटलुक। तो रिसेंटली ये फिफ्थ रिपोर्ट है जो कि रिलीज़ किया गया है। एक फ्लैगशिप पब्लिकेशन होता है ये सीबीडी के अंदर। तो कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी जो आप लोग पढ़ रहे हो, तो ये भी ध्यान रखना है कि ये किसका पब्लिकेशन, इसका पब्लिकेशन कौन सा है, तो ग्लोबल Biodiversity आउटलुक, ठीक है। ग्लोबल Biodiversity आउटलुक अगर हम लोग फिफ्थ ये रिपोर्ट देखें तो एक ग्लोबल समरी बताता है कि कितना प्रोग्रेस हो रहा है इकाई Biodiversity टारगेट को अचीव करने में, यानी कि ऑल ओवर the world सारे कंट्रीज़ किस तरीके से काम कर रहे हैं, उनका क्या प्रोग्रेस है, वो इस तरीके के रिपोर्ट में देखने को मिलता है। जो भी यहाँ पे इकाई Biodiversity टारगेट के जो भी प्रोग्रेस है पास्ट डिकेड में देखने को मिला है। तो ग्लोबल लेवल में आप देखोगे तो कोई भी ऐसी कंट्री नहीं है जो कि 20 टारगेट्स को फुल्ली अचीव कर रखे है। लेकिन हाँ, 6 टारगेट जो है ना वो पार्शली अचीव हुआ है, जिसमें कि आप ये सारे टारगेट्स देख सकते हो। इसी के साथ यूनाइटेड नेशन का Biodiversity समिट होता है। इंडिया जो है वो पार्टिसिपेट किए है इस बार, और ये समिट पहली बार ऐसा है कि Biodiversity के ऊपर लिया गया है और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में। ये आप लोग देखो कि कन्वे किया जाता है United Nation secretary general Antonio Guterres के द्वारा। साथ ही साथ यहाँ पे, अ, जो bolster financial commitment ahead of talk next year in China, यानी कि यहाँ पे आप देखो कि जो जनरल असेंबली का एम है कि एक पॉलिटिकल, अ, मोमेंटम यहाँ पे बिल्ड करना और फाइनेंशियल कमिटमेंट अच्छे तरीके से लेकर चलना, जो कि नेक्स्ट यहाँ पे चाइना के साथ किया जाएगा। यहाँ पे जो हेड, अ, हेड ऑफ स्टेट होते हैं और जो मिनिस्टर लेवल के लोग होते हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं यहाँ पे कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी में। इस बार इसका थीम क्या है? Urgent action on biodiversity for sustainable development. इसी के साथ इंटरनेशनल डे सेलिब्रेट भी किया जाता है हमारे Biodiversity को कंजर्व करने के लिए। So it is on twenty second May, तो याद रखना है अभी आने वाला है। तो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मे को हम लोग यहाँ पे यूनाइटेड नेशन के द्वारा कहा गया है कि हम लोग यहाँ पे अवेयरनेस को बढ़ाने के लिए और जो भी Biodiversity इश्यूज़ है उसको बेटर तरीके से समझने के लिए एक डे को सेलिब्रेट करेंगे। थीम क्या है 2020 का? तो our solutions are in nature. Few initiative है जो कि इंडिया के द्वारा लिया गया है international day on of, uh, day of biodiversity को लेकर। तो सबसे पहला है कि Biodiversity संरक्षण इंटर्नशिप प्रोग्राम है, जिसमें कि जितने भी पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट हैं उनको इंगेज किया जाएगा और नेशनल Biodiversity अथॉरिटी को के प्रोजेक्ट को सपोर्ट करने के लिए। यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम की कंपेन है कि जो भी इंडेंजर्ड स्पीसीज़ का इलीगल ट्रैफिकिंग होता है उसको यहाँ पे रोका जाएगा। और ये जो लॉन्च किया गया है ये wild life crime control bureau है और यूनाइटेड नेशन Environment प्रोग्राम के साथ मिलकर ये जो गलत तरीके से जितने भी स्पीसीज़ हैं उनकी ट्रैफिकिंग होती है, चोरी होती है, तस्करी होती है, तो उसको यहाँ पे रोका जाएगा। एक वेबिनार सीरीज़ लाया जा रहा है biodiversity convention and biological diversity act 2002 का। साथ ही यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के साथ, यानी कि यहाँ पे वर्ल्ड वाइड फंड मॉडल जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ है उनके द्वारा यहाँ पे रखा गया है कि जितने भी यंग जनरेशन है उनको इंगेज किया जाएगा कंजर्वेशन के लिए और एक अवेयरनेस कैंपेन भी यहाँ पे सपोर्ट किया जा रहा है, वो भी वर्ल्ड वाइड फंड के द्वारा। फाइन, तो ये सारे इतने, अ, जो भी आपके फैक्ट्स है इसमें तो समझाने लायक कुछ भी नहीं है, तो आप लोग को ये सारे फैक्ट्स को ध्यान से पढ़ना है। दो चार बार आप लोग रीड कर लीजिए जिससे कि आपके दिमाग में रहे, क्योंकि स्टेटमेंट्स के फॉर्म में यही सारे क्वेश्चंस आपके बन जाते हैं। तो नेक्स्ट लेसन से मैं आपको क्वेश्चन आंसर भी यहाँ पे कराऊंगी। तो चलिए आज के लिए बस इतनी ही रखते हैं। नेक्स्ट हम लोग स्टार्ट करेंगे वाइल्ड लाइफ एंड कंजर्वेशन, क्योंकि इसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें देखेंगे डिटेल में। तो एक एक टॉपिक करके चलते हैं, जैसे आज Biodiversity की देखें तो इसमें आपकी डिटेल, अ, इन्फॉर्मेशन आपको मिल गया, तो इससे कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी निकल कर आती है, तो ये ज़्यादा बेटर होगा। ओके, तो चलिए कल मिलते हैं, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये लेसन अच्छी लग रही है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। फिर भी कोई डाउट क्वेरी सजेशन है तो don't forget to don't forget to comment and आप सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपको लग रहा है कि डेली बेसिस में आप लोग को चार बजे यहाँ पे लेसन मिल रही है और आप लोग को देखना है, इससे आप लोग को बेनिफिट हो रहा है, तो आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब करके हमारे फैमिली का पार्ट बन सकते हो। तो चलिए मिलते हैं कल। Thank you.